बच्चों, आपका स्वागत है GURUJI engineering drawing में। लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, यदि आपकी फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या थर्ड ईयर में बैक है, या फिलहाल आप first year, second year, third year में, यानी कि आप फ़र्स्ट सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर में हो, तो आपके लिए हमने ड्राइंग के कोर्स लॉन्च किए हैं। जो बच्चे फर्स्ट ईयर में है और उनकी बैक या इस समय फर्स्ट ईयर में है, तो जो बच्चे यानी कि इस समय diploma कर रहे हैं फर्स्ट ईयर से, ऑल branch, सभी branch के लिए है। engineering drawing आपका एक कॉमन सब्जेक्ट है सभी branch के लिए। फ़र्स्ट सेमेस्टर आपका चला है यूपी और उत्तराखंड में, आप यदि पढ़ रहे हो तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने कोर्स लॉन्च किया है। आप हमारी application Guruji engineering drawing download कर सकते हैं Play Store से, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन नीचे भी आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और जो बच्चे diploma कर रहे हैं सिविल इंजीनियरिंग सेकेंड ईयर यानी कि थर्ड सेमेस्टर उनका यूपी और उत्तराखंड, उनके पास है बिल्डिंग ड्राइंग। बिल्डिंग ड्राइंग का कोर्स हमने निकाला है वन नाइनटी नाइन रुपीज का, और आपका engineering drawing का कोर्स आपका वन फोर्टी नाइन रुपीज का, ठीक है। जो बच्चे फिलहाल फर्स्ट ईयर में है या उनकी बैक फंसी हुई है फर्स्ट ईयर की, तो हमारा कोर्स आप परचेज कर सकते हो, आपकी बैक क्लियर हो जाएगी। और आप फर्स्ट ईयर में हो तो आप अच्छे तरीके से बेसिक से बेसिक कॉन्सेप्ट ही अपने क्लियर करके लेकर जा सकते हो अपने फर्स्ट ईयर के engineering drawing के। ऐसे ही आपका हमने diploma जो बच्चे कर रहे हैं सिविल इंजीनियरिंग से, सिविल इंजीनियरिंग से diploma कर रहे हैं, थर्ड ईयर में है, थर्ड ईयर में उनका इस समय फिफ्थ सेमेस्टर चल रहा है यूपी और हरियाणा, यूपी और हरियाणा में उनके पास सब्जेक्ट है waste water and irrigation engineering drawing, ठीक है, जिसका कोर्स हमने लॉन्च किया है वन नाइनटी नाइन रुपीज में, वन नाइनटी नाइन रुपीज में। और आप हमारी application Guruji engineering drawing download कर सकते हैं Play Store से, नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे ही आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो या क्वेरी हो तो हमारे ये कॉन्टैक्ट नंबर है, इन कॉन्टैक्ट नंबर पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर देंगे, ठीक है। तो बच्चे जो फर्स्ट ईयर कर रहे हैं ऑल branch है, वो हमारा फर्स्ट ईयर का कोर्स खरीद सकते हैं engineering drawing का, ठीक है, only one forty nine rupees में। और जो बच्चे सिविल इंजीनियरिंग से सेकंड ईयर यानी कि थर्ड सेमेस्टर है, तो उनका है बिल्डिंग ड्राइंग का कोर्स वन नाइनटी नाइन रुपीज का। और जो बच्चे diploma कर रहे हैं सिविल इंजीनियरिंग थर्ड ईयर उनका उनका है फिफ्थ सेमेस्टर का यूपी और हरियाणा, ठीक है, उनके पास है waste water and irrigation engineering drawing, उनका कोर्स है वन नाइनटी नाइन रुपीज का। आप हमारी application Guruji engineering drawing download कर सकते हैं, ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर है, इनसे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम या क्वेरी आ रही हो। चलिए अब हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन है आपका, ये आपका फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन है, प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्रेट लाइन। मैं इसको रब कर देता हूं और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका। और इस टाइप के आपको हमारे कोर्स में, आप अगर फर्स्ट ईयर में हो या आपकी बैक है तो आप हमारे कोर्स को परचेज कर सकते हो, आपको इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन वहां पर देखने को मिलेंगे। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है आपका a seventy mm long line P Q, एक लाइन है, एक straight lines है सेवेंटी एम एम, ठीक है, long P Q has one end P at twenty mm above H P, ठीक है। इसका यानी कि एक एंड P है जो, वो क्या है, अब देखो मैं यहाँ पर एक क्वाड्रेंट ऐसे बना देता हूँ, ये मेरा हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है, ठीक है, समझाने के लिए ये मेरा वर्टिकल प्लेन होता है। मैं सब कुछ आपको बता चुका हूँ क्वेश्चन में, ठीक है। अब देखो उसने क्या कहा, वन एंड P क्या है, ट्वेंटी एम एम अबाव है किसके, H P के। H P के अबाव इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, तो twenty mm above, twenty mm above है H P के, and thirty mm in front of V P, thirty mm है in front of V P, thirty mm in front of V P, V P के फ्रंट पे है, तो क्या बन गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट की कंडीशन है। किसकी है, फर्स्ट क्वाड्रेंट की कंडीशन, तो इसकी हमें कोई रिक्वायर्ड नहीं थी, हमें सिर्फ इसकी रिक्वायर्ड थी, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोला गया है, the line is inclined at forty five to the H P, जो लाइन है ये लाइन है फोर्टी फाइव डिग्री H P से इंक्लाइंड है and thirty degree to the V P, thirty degree inclined है V P से, ठीक है, अच्छा ये V P से इंक्लाइंड है। आगे बोला है draw the projection and show the trace, ठीक है, आपको Projections ड्रॉ करके दिखाने हैं और ट्रेस शो करके दिखाने हैं। अब देखो क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, एक सत्तर एम एम लंबी रेखा PQ जिसका एक सिरा P क्षैतिज तल से बीस एम एम ऊपर है, क्षैतिज तल से, ये क्या आपका क्षैतिज तल, H P होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन, क्षैतिज तल, क्षैतिज तल से बीस एम एम ऊपर है, बिल्कुल है, ठीक है, तथा ऊर्ध्वाधर तल V P vertical plane से तीस एम एम सामने है, तीस एम एम सामने है, बिल्कुल हमने बोल दिया। रेखा H P से पैंतालीस डिग्री का कोण बनाती है तथा V P से तीस डिग्री का कोण पर अवनत है, ठीक है। रेखा के प्रक्षेप खींचो तथा ट्रेस दर्शाओ। अब देखो क्वेश्चन कैसे करेंगे, हमारा हम जानते हैं फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन हमारा क्या होता है, ये क्या होता है, ये तो फिक्स होता है, ये क्या होगा नाइंटी डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करेगा और कहां जाएगा, नीचे, एच पी कहां जाएगा, नीचे, तो आपका ऊपर क्या वर्टिकल प्लेन, नीचे क्या है हॉरिजॉन्टल प्लेन। तो ये फर्स्ट एंगल, फर्स्ट एंगल क्या होता है आपका, first angle, first angle projection पूरा ही कर दे, लिख देते हैं। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का जो फॉर्मूला होता है vertical plane reference line X Y क्या होता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन। क्लियर। अब देखो यहां पर ऊपर ये जब आप इसको यहां से देख रहे हो फ्रंट से, तो तीस आप बीस एम एम आपको कहां दिखाई देगा, V P में, बीस एम एम V P में, और तीस एम एम कहां पर दिखाई देगा, H P में, तीस एम एम, यानी कि H P की डिस्टेंस V P में, V P की H P में, H P की डिस्टेंस V P में, V P की H P में। अब यही करना है। अब देखो, अब क्वेश्चन करते हैं हम शुरू, ठीक है, क्वेश्चन करते हैं हम शुरू। अब देखिए सबसे पहले आपको स्केल को सेट कर लेना है। स्केल को मैंने जीरो पर सेट किया। सेट करने के बाद यहाँ से आपको एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पर क्या करनी है आपको, एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ करनी है। तो मैंने यहाँ पर एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ की। एक रेफरेंस लाइन क्या की मैंने draw, X Y, X Y. ये मेरा क्या है ऊपर वर्टिकल प्लेन, नीचे मेरा क्या है हॉरिजॉन्टल प्लेन, ठीक है। H P की डिस्टेंस V P में, V P की डिस्टेंस H P में। अब देखो उसने क्या बोला है, सत्तर एम एम लंबी रेखा है PQ, जिसका एक सिरा P क्षैतिज तल से बीस एम एम ऊपर है, क्षैतिज तल से H P से बीस एम एम ऊपर है, तो किसमें दिखाई देगी आपको, V P में। तो आपको दिखाई दी V P में। V P में कितनी है, बीस एम एम ऊपर, तो बीस एम एम ऊपर बनाई मैंने V P में, कितनी है, ये है आपकी बीस M M, twenty M M, twenty M M, clear है। तथा V P से तीस एम एम सामने है, V P के तीस एम एम सामने, तो किसमें दिखाई देगी, H P में। H P में चले हम तीस एम एम, थर्टी एम एम चले मैं H P में, H P में चलेंगे थर्टी एम एम, क्योंकि ये किसकी डिस्टेंस है, V P की H P में डिस्टेंस दिखानी होती है, H P की V P में, ठीक है। ये चीज मैं आपको बता चुका हूं, मेरे कोर्स को बाय कीजिए, वहां पर मैंने बिल्कुल क्लियर करके आपको समझा रखा कि कैसे एच की H P की V P, V P की H P में जाती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहां से एक क्या करनी है, यहां से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए। यहां से आपने एक लाइट लाइन ऐसे ड्रॉ की और एक लाइट लाइन यहां से आपने ऐसे ड्रॉ की, क्लियर। अब देखो क्या कहा उसने, बोला है आगे रेखा H P से पैंतालीस डिग्री का कोण बनाती है। H P से पैंतालीस डिग्री का कोण बनाती है तो हम किसमें बनाएंगे, V P में। तो स्केल को कीजिए ऐसे और पैंतालीस डिग्री का एंगल ले लीजिए, कितना, पैंतालीस डिग्री का एंगल, और यहां से बनाओ पैंतालीस डिग्री का एंगल। पैंतालीस डिग्री का एंगल कितनी, PQ की लेंथ कितनी है, PQ लेंथ आपकी सत्तर एम एम, तो यहां से आपने सत्तर एम एम लिया और PQ लाइन ड्रॉ की, ठीक है। और ये कितने डिग्री का एंगल आपका, पैंतालीस डिग्री का एंगल, ठीक है। और H P, H P से पैंतालीस डिग्री का और V P से तीस डिग्री का एंगल, तो V P का एंगल किसमें दिखाएंगे हम, H P में। तो इस साइड आओ और तीस डिग्री का एंगल ले लो, तीस डिग्री का एंगल लो और क्या करो, यहां से आप क्या करेंगे, सत्तर एम एम लेंगे ट्रू लेंथ। ये आपकी क्या है, ट्रू लेंथ। अब आपको करना क्या है, अब आपको करना क्या है, जो आपकी इसको स्केल को करो जीरो पर सेट, स्केल को करो जीरो पर सेट, और ये यहां से परपेंडिकुलर डालो लंब इस पर, परपेंडिकुलर किस पर डालेंगे, इसको यहां से मैंने रफ किया और ये परपेंडिकुलर मैंने लंब डाला यहां पर इस पर, ठीक है। तो इसको रफ किया और इसका परपेंडिकुलर लंब यहां से परपेंडिकुलर आई है और इसकी इस लाइन पर डालिए, ठीक है। अब देखो वर्टिकल प्लेन, वर्टिकल प्लेन में क्या होगा आपका पी डैश, तो इसको मैं मान लेता हूं क्यू डैश वन, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा पी, और इसको मैं मान लेता हूं क्यू टू, ठीक है, क्यू टू मान लेता हूं। अब क्यू टू कहां पर गया, क्यू टू कहां पर गया, ये गया क्यू टू यहां पर। और क्यू डैश वन कहां पर आया, क्यू डैश वन आया यहां पर, क्यू डैश वन आया यहां पर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको लेना है कंपास। आप लीजिए कंपास, कंपास को रखिए यहां पर P पर, कंपास को कहां पर रखिए, P point पर, P point पर कंपास को यहां पर रखे ऐसे, एक मिनट इसको फिक्स कर देता हूं मैं। और कहां तक की, क्यू वन तक की डिस्टेंस लो, क्यू वन तक की डिस्टेंस लेकर यहां पर इसको कर दीजिए ऐसे रोटेट, ठीक ऐसे। अब ऐसे ही कंपास को रखिए P dash पर, कंपास को रखो P dash पर, और P dash से ले, लेकर आपको क्यू टू तक की डिस्टेंस इसमें ले लेनी है। कहां तक की, क्यू टू तक। और क्यू टू तक डिस्टेंस लेकर यहां पर आपको ड्रॉ करना है ऐसे, ये ऐसे यहां पर ऐसे ड्रॉ करना है, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, एक लोकस लाइन ड्रॉ कर दीजिए। क्या करनी है, एक लोकस लाइन। यहां पर आइए क्यू टू पर, और क्यू टू से एक लोकस लाइन ऐसे ड्रॉ कीजिए इधर, और यहां पर भी आइए क्यू वन, और क्यू वन से एक लोकस लाइन ऐसे ड्रॉ कीजिए यहां पर, ठीक है। अब देखो जो ये पॉइंट यहां पर इंटरसेक्ट किया और जो ये पॉइंट यहां पर इंटरसेक्ट किया, इसको मिला दीजिए इसके साथ, इसको मिला दो यहां पर इसके साथ, यहां इसके साथ मिलाइए, और इसको मिलाइए यहां पर इसके साथ, ठीक है। यहां पर मिलाइए इसको इसके साथ ऐसे। अब देखो जो आपका ये पॉइंट है P, तो ये आपको मिला Q, ये आपका P dash था तो ये आपका Q dash. देखो हॉरिजॉन्टल प्लेन में हमेशा क्या बनता है, प्लान, तो ये आपका क्या होगा, प्लान। और वर्टिकल वर्टिकल प्लेन में हमेशा क्या बनता है, एलिवेशन, तो ये आपका क्या है, एलिवेशन, ये आपका क्या है, एलिवेशन, ठीक है। और यहां पर ये क्या है आपकी ट्रू लेंथ, ये क्या है आपकी टी एल, ये है आपकी टी एल, और ये भी आपकी क्या है, टी एल, कितनी, सेवेंटी, कितनी है ये, सेवेंटी एम एम, ठीक। और आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, ये इधर इधर ये जो यहां पर इंटरसेक्ट किया, इधर यहां पर इंटरसेक्ट किया, इन दोनों को ऐसे मिला दीजिए, ठीक है। ये ऑटोमेटिक आपको मिल जाएंगे ये पॉइंट, और इस पॉइंट को डायरेक्ट ऐसे मिलाइए यहां पर इसके साथ, ठीक है। अब <clears throat> अब आपको क्या करना है, ये दिखा दिया आपने, प्रक्षेप आपने दिखा दिए। अब आपको दिखाना है यहाँ पर ट्रेस, ट्रेसेस दिखाने हैं। <clears throat> Traces दिखाने के लिए आपको क्या करना होगा, जो आपकी ये लाइन थी, ट्रू लेंथ थी, ट्रू लेंथ को पीछे लेकर आइए, ट्रू लेंथ को पीछे लेकर आइए यहाँ पर, ट्रू लेंथ, ये ट्रू लेंथ थी, ट्रू लेंथ को आप पीछे लेकर आए ऐसे, और इधर से ये ट्रू लेंथ थी, इस ट्रू लेंथ को पीछे लेकर आए आप यहाँ पर, इस ट्रू लेंथ को यहां से पीछे लेकर आए आप। थर्टी डिग्री का जो एंगल था ये कितना था, थर्टी डिग्री का एंगल, तो इसको भी आप पीछे लेकर आए यहाँ पर ऐसे, ठीक है, यहाँ पर ऐसे। अब देखो ये कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पर, और ये कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पर। क्लियर। अब देखो पैंतालीस डिग्री का कोण किसके साथ था, हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ। तो जब आप इसको नीचे लेकर आएंगे, यहां से लेकर यहां तक इस पर मिलाएंगे, तो ये आपका कौन सा कहलाएगा, हॉरिजॉन्टल ट्रेस, ठीक है, ये कहलाएगा आपका हॉरिजॉन्टल ट्रेस। क्यों? क्योंकि देखो यहां पर H P के साथ कितना डिग्री का कोण है, पैंतालीस डिग्री का। तो पैंतालीस डिग्री के कोण से जो आपकी रेफरेंस लाइन पीछे आएगी इंक्लाइंड, और जहां पर ये इंटरसेक्ट करेगी, तो वहां से जो आप लाइन ड्रॉ करोगे वो आपका हॉरिजॉन्टल ट्रेस कहलाएगा। अब ऐसे ही वर्टिकल, वर्टिकल से कितने थर्टी डिग्री का एंगल है, तो वर्टिकल से थर्टी डिग्री की ये लाइन पीछे गई और यहाँ पर इंटरसेक्ट किया इसने, और इंटरसेक्ट किया, जब आप इसको इसके साथ मिलाएंगे तो ये आपका क्या होगा, ये वर्टिकल ट्रेस होगा आपका। ट्रेस मैं आपको सारे के सारे बताऊंगा, ठीक है, हमारे पेड कोर्स में आपको मिल जाएंगे सारे के सारे कि ये वर्टिकल ट्रेस क्या होता है, हॉरिजॉन्टल ट्रेस क्या होता है, और इसको कैसे यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था आपका जो आपको ड्रॉ करके ऐसे दिखाना था, ठीक है। तो ऐसा आपको दिखाना था। देखो वर्टिकल ट्रेस हमने दिखा दिए, प्रक्षेप हमने दिखा दिए, यहाँ पर ट्रू लेंथ हमने दिखा दी, प्लान हमने यहाँ पर दिखा दिया, एलिवेशन हमने यहाँ पर दिखा दिया, तो सब कुछ हमने इसमें दिखा दिया जो क्वेश्चन में पूछा गया था, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक। अब देखो ये क्वेश्चन मैंने बिल्कुल एक्चुअल लेंथ में एक्चुअल डायमेंशन में दिखाया, हम आपको डायमेंशन थोड़ी और बड़ी करके दिखाएंगे जिससे कि आपको क्लियर विजिबल हो, ठीक है। तो यदि आप हमारा कोर्स परचेज करना चाहते हैं first year, अगर आपकी बैक है तो आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं। वहां पर हम आपको क्लियर बेसिक से कॉन्सेप्ट लेकर चल रहे हैं, बेसिक से आपको आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए वो भी सब वहां पर हम कवर अप कराएंगे। चलिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.